दोस्तो जब मैंने 10,000 के अंदर बेस्ट होम थेटर पर वीडियो बनाया था तो आप लोगों ने इसमें बहुत सारा प्यार दिखाया और कई सारे साथी उसमें ये कमेंट किये कि आप उसमें जादा रेंज वाला भी होम थेटर में बताईए और जादार लोग 30,000 से लेकर के 40,000 तक के बीच के होम थेटर की मांग कर रहे थे दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि 30,000 के अंदर आप कौन से बेस्ट होम थेटर अपने लिए ले सकते हैं दोस्तो जब मैंने 30,000 के अंदर based home theater के लिए research करना start किया तो मुझे पता चला कि बहुत सारे home theater आ रहे हैं लेकिन जो मैं खोज रहा था वो किसी में नहीं था और मातर में मुझे 3 home theater ऐसा मिला जिसमें कि ये सब कुछ था जिसको कि आप 30,000 के अंदर consider कर सकते हैं तो दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको बहुत सारा home theater नहीं बताने वाला मातर तीन home theater बताऊंगा लेकिन दोस्तो ये तीनों ही home theater एक दूसरे को कर्ल टकर देते हैं तो दोस्तो इस वीडियो में आप अंतक बने रहेएगा मैं आपसे वादा करता हूँ कि आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने ले एक अच्छा home theater जरूर से ले करके आएंगे दोस्तो मैं हूँ अनिकेजा स्वागत है अपने इस चनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा तो दोस्तो ज़्यादा देरी ना करते वे स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तो हमारे तीसे नंबर पर जो home theater है वो है यमाहा का YST 1840 जो कि आपको 5.1 channel के home theater के साथ आ जाता है इसका source type आपको amplifier based होता है क्योंकि यहाँ पर आपको amplifier मिल जाता है वही सारे चीजों को power देता है इसका sound output आपको 600 watt का मिल जाएगा इसमें दोस्तों आपको connectivity बहुत सारे मिल जाते है HDMI, optical, coaxial और Bluetooth आपको इसमें मिल जाता है इसमें आपको surround setting भी मिल जाता है Dolby Digital और Dolby Digital Plus के साथ इसमें दोस्तों आपको HDMI ARC का support मिल जाता है जिससे कि आप जब अपने TV से यदि कोई HD content देखना चाहते हैं तो आपको उसमें एक बहतरीन sound मिलेगा इसमें दोस्तों आपको 4K 60fps मिल जाता है तो आपको वो मजा नहीं आता है क्योंकि अधिकतर जो आपको sound system मिलते हैं उसका जो frame per second होता है वो कम होता है और दोस्तों बहुत सारे लोग ये confusion में रहते हैं कि उनका TV जो है वो 120 Hz का आता है उनका frequency 120 Hz है तो यहाँ पर तो 60 frame per second है बहुत सारे movie में तो 25 frame per second ही मिलता है आज कल जो content आते हैं उसमें आपको 60 frame per second बहुत कम मिलता है क्योंकि वो HD content होते हैं तो इस वज़े से वहाँ पर frame per second को घटाया जाता है और 60 per second दोस्तों ये एक ऐसा आपको जगह देता है क्योंकि ये जैसा content होगा वैसा ही आपको वो music भी produce करके देगा तो दोस्तों ये एक important feature है जो कि Yamaha आपके लिए देता है दोस्तों Yamaha आपको इसमें compressed music enhancer देता अब ये enhancer करता क्या है जब आप दोस्तों MP3 जैसे music को सुनते हैं तो वो करता क्या है कि वो digitally coded होता है आप जब normal system से आप सुनेंगे तो वो decode नहीं करता है और वहाँ पर जो आपको एक एक beat होता है वो नहीं सुनाई देता है लेकिन जब आप इस Yamaha के home theater के साथ आप जब इसको सुनते हैं तो आपको यहाँ पर एक-एक beat सुनाई देगा जो की amplify नहीं भी होता है उसको यहाँ पर amplify किया जाता है हर एक digital sign को तो यहाँ पर दोस्तों यह बहुत ही अच्छा आपको output देने वाला है इस मामले में दोस्तों इसमें आपको cinema DSP का support मिल जाता है आप यह cinema DSP करता क्या है जब आप movies देखते हैं तो आपको वहाँ पर virtual sound होना ही चाहिए तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर दो तरीके से यह virtual sound create करता है आप अगर इसको नहीं भी लगाए हैं पीछे कोई speaker तो आपको ऐसा feel होगा कि यह पीछर से भी आवाज आ रहा है जैसा आपको cinema hall में आवाज आता है सेम वैसा ही आपको feel यह देने वाला है दोस्तों इसके साथ आपको bass on और off option मिल जाता है आप चाहें तो यहाँ पर bass on करके भी सुन सकते हैं और bass off करके भी सुन सकते क्योंकि यहाँ पर आपको dedicated amplifier मिल जाता है तो यहाँ पर आपको bass मिलता है वो बहुत ही ज़्यादा crystal clear होता और साथ में आपको जो vocals होते हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा crystal clear होता है तो इसमें आपको साफ साफ separation महसूस होगा तो दोस्तों यह एक ऐसा home theater है जिसको कि आप अपने लिए music सुनने के लिए या पिर आप थोड़ा बहुत movie देखते हैं तो इसके लिए आप consider करते हैं और दोस्तों यह home theater अभी आपको 30,400 रुपए में मिल जाएगा दोस्तों इसके पात दूसरे number पर हमारा आता है सोनी का home theater जो की है सोनी VVD E3200 यह भी दोस्तों 5.1 channel home theater है और दोस्तों इसमें blu-ray 3D का आपको support मिल जाता है यानि कि आप इसमें blu-ray पर जो बनी हुई movies है या फिर जो content है आप उसको अराम से entertainment के लिए use कर सकते है यहाँ पर जो आपके music मिलने वाला है यहाँ पर बहुत ही जादा अच्छा मिलने वाला है दोस्तों इसका sound output आपको 1000W का मिल जाता है connectivity दोस्तों इसमें NFC मिल जाता है जो कि आप Wi-Fi से directly connect कर सकते हैं और आपको one tap के साथ यह connect हो जाता है इसमें आपको HDMI का support मिल जाएगा optical input मिल जाता है साथ में Bluetooth भी आपको इसमें मिल जाता है दोस्तों अगर surround setting की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको DTS HD का support मिल जाता है Dolby True HD का support मिल जाता है Dolby Pro Logic का support मिल जाता है यहाँ पर दोस्तों यह जो Dolby है यह सारे digitally हैं जिसमें कि आपको बहुत ही अच्छा यह output मिल करके दे देते हैं आपको अलग-अलग content के लिए अलग-अलग type के यहाँ पर option मिल जाते हैं दोस्तों इसमें आपको cinematic surround sound मिल जाता है तो आपको right का आवाज right में सुनाई देगा left का आवाज left में सुनाई देगा तो यह जो आपको effect आता है वो digitally surround sound के ही वजह से आ जाता है और दोस्तों यहाँ पर India वालों के लिए Sony ने special feature दिया है India sound setting जिसमें कि बहुत सारे लोगों को यह पसंद होता है कि वहाँ पर bass भी मिल जाए वहाँ पर treble भी मिल जाए सब कुछ मिल जाए तो यहाँ पर दोस्तों अलग अलग सेटिंग है यहाँ पर हर एक चिज़ को clearly जो है दिखाया गया क्योंकि यहाँ पर हर एक चिज़ के अलग-अलग amplifier करते हैं दोस्तों सोनी के इस होम थेटर में आपको 3D इफेक्ट बहुत ही अच्छा मिल जाता है साथ में आपको क्लियर आडियो प्लस टेक्निलोजी मिल जाता है जिस तरह कि मैंने बताया था MP3 जैसा म्यूजिक जो है जो कि डिजिटली कोड़िड होता है आपको वहां पर य जोनी का यह होम थेटर आपको 26,499 में मिल जाएगा दोस्तों इसके बाद आती है पहले नंबर के बारी जिसकर के आप सबको इंतिजार था यह है दोस्तों लॉजिक का Z906 दोस्तों आपको यह भले ही लग सकता है कि थोड़ा सा पूराना टाइप का होम थेटर है इसका ना करके देता है यह जो आपको इफक्ट देता था है वह दोस्तों इसका टककर अभी आपको कोई भी होम थेटर नहीं दे सकता है दोस्तों लौजिक का यह होम थेटर फाइप वाइं चनल होमथेटर है इस में आपको 1000 वाट का Hour Output मिल जाता है इसमें आपको Connectivity जो है दूस्तो को support तो करते थे लेकिन वह certified नहीं थे किसी भी home theater को certified होने से पहले वहाँ पर आपको बहुत सारे टेस्ट से गुजरना होता है तभी दोस्तों उस home theater को हम dolby digital certified मानते तभी उसको एक certification मिलता है लेकिन दोस्तों इससे पहले जो home theater तो उनको certification नहीं मिलावाता है लेकिन वह support करते देता है क्योंकि यह उस तरीके से बना हुआ है और जब भी किसी home theater को dolby digital certified बताया जाता है तो उसका बहुत सारे तरीके से testing होता है हर एक music का जो एक-एक keys को वहाँ पर test होता है ऐसे ही किसी को certification नहीं मिल जाता है तो दोस्तों यह जब certified है तो आप सो सकते यह आपको किस तर सुनाई देने वाला है left वाला left में सुनाई देगा right वाला right में सुनाई देगा तो यह दोस्तों एक बहतरीन home theater है अगर आप movies देखना बहुत जादा पसंद करते हैं तो दोस्तों इसके साथ ही आपको 3D studio का भी support मिल जाता है और यह भले ही थोड़ा सा आपको लगे पुरा और कोई home theater अभी नहीं दे पा रहा है और दोस्तों जैसा कि मैंने बताए कि DTS surround sound को भी support करता है तो जैसा डिरेक्टर ने बनाया होगा movie को आपको वैसा ही मिलने वाला है मतलब जैसा आप cinema hall में उस movie को देखते वैसा ही आपको effect घर में मिल जाने वाला है और इसलिए दोस्त चैनल को subscribe करना एकदम मत भूलिएगा क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे content लाता रहता हूं दूस्तों आज की इस वीडियो में फिलाल के लिए इतना ही मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए good bye